आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीजो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello friends, समगा question है Find the units digit in the expression 515 to the power 31 plus 525 to the power 19 इसका में unit digit find करना है तो unit digit का rule होता है rule देख लाते हम तो मैं पर हम rule देख लाते है rule क्या होगा to find to find unit digit unit digit of any number of any number divide its exponent by 4 and write the remainder as exponent as exponent यानि कि जब भी किसी number का हम unit digit find करनेंगे तो उसका जो exponent होगा power उसको हम 4 से divide करेंगे और जो remainder आगा वो लिखेंगे तो सबसे पहले 515 को लेते हैं तो 515 का exponent क्या है 31 तो हम यहापे क्या करेंगे 31 को divide करेंगे 4 से तो अगर हम इसको 4 से divide करते हैं तो कितना मिलेगा यह हमारा 7 टाइम्स जाएगा तो यह 28 यानि 3 तो remainder कितना बचा तो 3 बचा तो यह जाएगा 515 to the power 3 एन उसी तरह हम 525 को करते हैं तो यह जाए 525 पावर क्या हमारा 90 है तो 90 को हम divide करेंगे 4 से तो 4 divide by 90 इसको करेंगे तो यह 2 times 8 यह 1 यह 0 तो यह 2 times आएगा यह हो जाएगा 8 तो 2 remainder 2 आगया तो इसको लिखेंगे हम क्या 525 तो पावर हमारा क्या हो जाएगा 2 अब हम इसको 8 करना है तो 8 कर लेते है 500 15 to the power 31 प्लस 525 to the power 19 का हमें unit digit बताना है तो इसका भेलू तो यह आए 515 to the power 3 प्लस 525 to the power 2 अब हमें unit digit बताना है तो इसका unit digit का है 5 और इसका unit digit भी 5 है तो यह हो जाएगा 5 का पावर cube और यह भी हो जाएगा 5 का पावर square क configured फार्व कि क्या होता है मारा 125 होता है 125 बहुता है फाइसको गाता है 25 तो इसका Unitive वाइब हो गया unit digit खार इसका five होगया unit digit उना जी याने कि कितना होगने to 10 और 10 का Unitive इसको जाएगा जीरो सो यहां समझ धिलॉप सकते है Papua unitी ही उनिडिट को जी दो, यह गया हमारा सॉलूशन, थेंक यू